Hello viewers, welcome to my YouTube channel literature with Amina. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Ezra Pound की एक बहुत ही famous poem in a station of the metro. Viewers, Ezra Pound एक अमेरिकन राइटर और पोइट थे जिनका मॉडर्न पोइट्री पर बहुत इन्फ्लुएंस रहा। उन्हें फाउंडर ऑफ Imagism भी कंसीडर किया जाता है और ट्वेंटी वर्ड्स की ये डीप मीनिंग रखने वाली पोइम भी Imagism पर ही बेस्ड है। सो पोइम को पढ़ने से पहले Imagism को एक बार समझ लेते हैं। Imagism ट्वेंटी सेंचुरी की एक लिटरेरी मूवमेंट है जिसका आइडिया टी ई ह्यूम ने दिया और Ezra Pound ने उसके आइडियाज़ को अडेप्ट किया और नाइनटीन ट्वेल्व में इस मूवमेंट का आगाज़ किया। और ये रिएक्शनरी मूवमेंट थी रोमांटिक्स और विक्टोरियंस के अगेंस्ट। विक्टोरियंस यकीन करते थे सिंबलिज्म पे और रोमांटिक्स बिलीव करते थे नेचुरलिज्म पे। तो Imagism इन दोनों के खिलाफ ही एक रिएक्शन था जो सिंपल और एग्जैक्ट वर्ड यूज़ करके मैसेज को कन्वे करते थे और यही इनका पर्पज़ था। Ezra Pound was known as father of Imagist movement. उन्हें इस मूवमेंट का फादर भी कहा जाता है। Ezra Pound ने इमेजिस्ट पोइट्री पे एक एसे लिखा few don'ts by an imagist, जिसमें वो इमेज को कुछ इस तरह से डिफाइन करते हैं that presents an intellectual and emotional complex in an instant of time. For example, आपने एक फ्रेज़ लिखी रेड एप्पल, तो फ़ौरन से आपके माइंड में रेड एप्पल की एक पिक्चर आ जाएगी और यही इमेजिस्ट पोइट करते हैं, यानी वो सिंपल वर्ड्स, फ्रेजेस और पोएम्स की मदद से इमेजेस को क्रिएट करते हैं। दे अवॉइड सुपरफ्लुअस वर्ड, यानी वो बहुत ज़्यादा सुपरफ्लुअस वर्ड्स यूज़ नहीं करते। Imagism emphasis on simplicity, clarity of expression and use of clear sharp language. Viewers, traditional poetry में क्या होता था कि पोइट बहुत ज़्यादा वर्ड्स यूज़ करते थे किसी चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए या कोई मैसेज या फिलोसॉफिकल मीनिंग कन्वे करने के लिए या किसी थीम को बयान करने के लिए। लेकिन इमेजिस्ट बिलीव करते थे कि पोइट्री को चंद क्लियर शार्प वर्ड्स पे मुश्तमिल होना चाहिए जो खुद वर्ड्स एक थीम रखते हों। और इमेजिस्ट पोइट अननेसेसरी मीटर और राइम का इस्तेमाल नहीं करते थे, यानी जैसे पहले कंसीडर किया जाता था कि पोइट्री को एक प्रॉपर राइम और रिदम में होना चाहिए, लेकिन Ezra Pound ने कहा अगर राइम और मीटर आपके वर्क को कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, यानी उनका इस्तेमाल करते हुए आप अपना मैसेज सही से कन्वे नहीं कर पा रहे, तो आपको राइम और मीटर से अवॉइड करना चाहिए। सो व्यूअर्स, Imagism का ऑब्जेक्टिव यही होता था कि वो सिंपल वर्ड से इमेज को क्रिएट करें। अगर पोएम के मुतालिक चंद की फैक्ट्स की बात करें तो नाइनटीन थर्टीन में एक लिटरेरी मैगजीन में पब्लिश हुई और टाइटल को इंक्लूड करके इसके टोटल ट्वेंटी वर्ड्स हैं, और अगर टाइटल एक्सक्लूड कर दिया जाए तो टोटल फोर्टीन वर्ड्स हैं। इस पोएम में किसी भी तरह का वर्ब नहीं है, ये वर्बलेस पोएम है और इंग्लिश में ये फर्स्ट हाइक्यू है। हाइक्यू शॉर्ट पोएम को कहते हैं। चूँकि Ezra Pound जापानीज से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे तो उन्होंने जापानीज से इंस्पायर्ड होकर ये शॉर्ट पोएम या हाइक्यू लिखी। तो चलिए अब पोएम की एक्सप्लेनेशन करते हैं। In a station of the metro, the apparition of these faces in the crowd petals on a wet black bough. सबसे पहले व्यूअर्स, पोएम के टाइटल से हमें पता चलता है कि स्पीकर एक सबवे स्टेशन पे खड़ा है जहां लोगों का एक हजूम है, लोग बहुत जल्दी में आ रहे हैं और जा रहे हैं और उनके चेहरे इनडिस्टिंग्विशेबल हैं, यानी उन्हें पहचानना मुश्किल है।
इसीलिए यहाँ पोइट ने एक वर्ड यूज़ किया एपरेशन, जिसका मतलब है गोस्ट और गोस्ट लाइक इमेज, यानी लोग इतनी तेज़ी से अपीयर और डिसअपियर हो रहे हैं कि गोस्ट की तरह लग रहे हैं। और सेकेंडली पोइट ने फेसेस का वर्ड यूज़ किया है, हालांकि वो फेसेस की जगह पीपल भी कर सकता था, लेकिन व्यूअर्स पोइट ये इमेज जो उसने क्रिएट किया है उसकी ब्लरीनेस को शो करना चाहता है कि कैसे लोग लापरवाही में मूव कर रहे हैं और एक भागम भाग का समा है। व्यूअर्स ये लाइन अर्बन लाइफ यानी सिटी लाइफ को भी रिप्रेजेंट करती है। Second line is petals on a wet black bough. ये मेंटल इमेज है, यानी पोइट की आंखों के सामने नहीं हो रहा, बल्कि जो सबवे स्टेशन पे उसने ऑब्जर्व किया है उसके रिस्पॉन्स में उसकी इमेजिनेशन है। सो पोइट एक सडन शिफ्ट लेता है, यानी ऑब्जर्वेशन से इमेजिनेशन की तरफ या सिटी लाइफ से नेचुरल लाइफ की तरफ, और वो बारिश के बाद दरख्त की शाखों पे गीले पत्ते देखता है और पत्तों को ह्यूमन बीइंग से और शाखों को मेट्रो से कंपेयर करता है कि जिस तरह पत्ते शाख से गिर जाते हैं और उसकी जगह न्यू ले लेते हैं, इसी तरह मेट्रो में आने जाने वाले लोग भी कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहे हैं। And petals on black boughs से एक डीप मीनिंग कन्वे करता है कि नथिंग is static. जिस तरह पत्ते शाख से गिर जाते हैं और उसकी जगह नए पत्ते ले लेते हैं, इसी तरह वही human beings are in the process of dying और हमारी जगह भी नए लोग ले लेंगे। सो व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching.